अध्यम से हम आप तक उन किसानू की कहानिया पहुंचाते हैं जो कि कृशी के क्षेत्र में बहुतरीन प्रदर्शन कर रहे हैं ये किसान अपनी लगा निच्छा शक्ती मेहनत के बल पर अपना नाम स्थापित कर रहे हैं इसलिए हमारा मकसद है कि देश के कोने कोने में उभरती हुनी प्रतिभाव से आपको रूबरू कराया जाए ऐसे किसान जो कि कृशी स्टार्ट अप इसके साथ ही साथ पशुपालन और खेती किसानी में नएने प्रियों के लिए जाने जा रहे हैं ये अपने लिए रोजगार के नए अफसर तो पैदा करी रहे हैं साथ ही अन्य किसानों को भी जोड़ रहे हैं आज के हमारे सफल किसान हैं उत्तर प्रिदेश के घाज़ियाबा से संबंद रखने वाले जो कि खेती के साथ साथ पशुपालन और कहा भी जाता है कि अगर आप क्रिशी में बहतरीन प्रिदेशन करना चाहते हैं अच्छा लाब चाहते हैं तो पशुपालन अवश्य करें इसके दो बहुत बड़े लाब हैं एक तो ये कि किसान को दूद, दही, घी तमाम चीज़े प्राप्त होती हैं और साथ ही साथ जो जानवर हैं उन से निकलने वाले अवशेश को वो खात के रोप में अपने खेतों में इस्तमाल कर सकते हैं आज के जो हमारे सफल किसान हैं वो खेती के साथ साथ पशुपालन करते हैं जिसमें उनके पास गाए, भैंश, शूकर और कड़क नाथ भी हैं तो आईए शुरुआत करते हैं आज के सफल किसान की और मुलाकात करवाते हैं आज के हमारे सफल किसान से भारत की क्रिशी और पशुपालन दोनों ही देश की आर्थिक सनरचना और ग्रामीन जीवन का अभिन अंग है इनका महत्व एतिहासिक, सामाजिक और आर्थिक द्रिश्टी कोण से बहुत अधिक है क्रिशी न केवल भोजन और कच्चे माल की आपूर्थी करती है बलकि ग्रामीन ख्षेत्रों में रोजगार का मुख्य स्रोथ भी माना जाता है खेती किसानी को आहसान बनाने के लिए पशुपालन बीहत ही जरूरी माना जाता है इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए किसान पशुपालन के प्रती बख्भू भी समझ चुके हैं समय समय पर देश में ऐसे सफल किसान उभरते रहे हैं जिन्होंने खेती किसानी या पशुपालन को एक नया आयाम दिया है ऐसे ही सफल किसान की बात करेंगे आज के इस एपिसोड में। इन ही सब किसानों में एक किसान है सुबे सिंग यादफ जो खेती के साथ पशुपालन में भी अपनी कस्मत आजमा रहे हैं और इस क्षेत्र में सफल भी साबित हो रहे हैं। पशुपालन के क्षेत्र में अलग करने की राह पर चल पड़े। सर्वाइस में पहले बैक ग्राउंड में जाता हूं थोड़ी सीज क्योंकि पसुपाले भी रखते थे और कापी दिन से पसु रखते आ रहे हैं। अब थोड़ी से आई सी यार वालों की महरवानी समझें या हमें थोड़ी सा गाइडिलाइन उन्होंने किया। उस पसु के गोबर से स्प्लांट लगवाएं। जिससे हमारे दो काम हूए। एक तो उस गोबर के रूप में अरो हम अल्ही बनाुड़ी से द खातो और व्यूद भीके और रसोई गैस का हमारा पूरा काम चल रहरゃ है। तो आम के आम गुठली के दाम है। दूसरा हमारे इसके दूद के आमदनी जो पहले दूद के आमदनी और इसमें हमें टेक्निकल सुधार करके कुछ सुधार हमने बहसों में करी नसल में भी करया तो जैसे आमदनी हो रही ही मालत एक बहस बारा किलो दूद दे रही है तो अब हमारे पास में 14-15 किलो दूद दे पड़े के आमदनी समझों और पड़े के आमदनी में 200-300 रुपया पड़े बहस पे खरत हो जाते हैं वरकर पे खरते हैं और बाकिया हमारी सोद आमदनी में तेली जाती हैं यह हमारे पसूं की हैं हमारे पास तीन पसूं हैं और तीन ही गाय हैं जिसकी देख रेक करकर एक पर का एक प्रमुक स्रोत भी है सफल किसान के लिए पशुपालन न केवल आर्थिक सम्रिथी लाता है बलकि खाद दिसुरक्षा और पोशण में भी महत्व पूर्ण भूमी का निभाता है सफल किसान सुबे सिंग्यादव भी पशुपालन को बखो भी समझ चुके हैं और पशु गमजाइस के बारे में विस्तार से बता रहे है सफल किसान सुबे सिंग्यादव जी भूपर गजास में बाई जोगास आربरि है जो महने की कम से कम हमारे डेड़anged सवरंडर या एक सवेंडर से कम तो लगता ही मित है तो वाई के सेलरी से हमाँ एक सलेंडर की पूर्ती पूरे महने की अने के साल की साल हमांेरे बायोगास उल्द है एक स्लेंडर के लिए बहुत बहत वेत्रीन तो यह दो भब कंपोस्ट बनाते थे उसके यूड histoire ग Airline लेकिन अब जो जितना सुधार होया उसकी तो बहतरी इनक्वालिटी है पैदावार बढ़ी है और गैस की पूर्टी होई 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 पश्युपालन और खेती का ताल मेल न केवल किसानों की आय बढ़ाने में सहायक है बलकि ये ग्रामीन क्षेत्रों की समरिथी और खाद इस ताल मेल को कुशलता से अपनाया जा सकता है पश्युपालन और खेती एक दूसरे के पूरक है पश्युपालन से उत्पन गोबर और मूत्र का उप्योग खाद के रूप में किया जा सकता है ये प्राकृतिक खाद मिट्टी की उरवरता बढ़ाने में सहायक होती है और सायानिक उरवरकों की आवश्यक्ता को कम करती है प्राकृतिक खाद बनाने के लिए गोबर गैस का अलगी महत्व है गोबर गैस जिसे बायो गैस भी कहा जाता है एक स्वच और नवीन करने ये उर्जसरोत है जो गोबर और अन्यजैविक अपशिष्टों की अपखटन से उत्पन होती है ये ग्रामीन और क्रिशी प्रधान समाजों के लिए विशी शुरूप से महत्वपूर है जहां क्रिशी और पशुपालन प्रमुख आजीविका के साधन है इसे के साथ है सफल किसान में यहां वक्त एक छोड़ी सी ब्रेक का लेकिन ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आपको बताएंगे कि कैसे हमारे आज के सफल किसान पशुपालन में गाय और भैस्तों रखी रहे हैं साथ ही साथ उनके पास कड़क नात भी है कैसे वो आ जब कदम आगे बढ़ते हैं तब नए रास्ते खुद बखुद खुलने लगते हैं एक कोशिश के बाद खुशाली आती है यहाँ खोज होती है मिट्टी सूना उगलती है यहाँ पदली जाती है खेतों की दस्वीर और अनदाता की तकदीर विक्सित होते भारत के स्मार्ट क्रिशी की हर राह शिक्षा से लेकर भरपूर फसल की चाह हम दिखाएंगे वो तस्वीर जब बदल देगी क्रिशी के लिए आपका नजर्या जानने के लिए देखिए एगरी की उडान, शिक्षा और अनुसंधान बहुत जल्द सिर्फ डीडी किसान पर ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है आप देख रहे हैं सफल किसान ब्रेक से पहले हमने आपको बताया कि कैसे हमारे किसान अगर पशुपालन भी खेती के साथ करते हैं तो उनकी आये कई गुना बढ़ जाती है और इसके कई लाब उने प्राप्त होते हैं आई अब कारिकर्म को आगे बढ़ाते हैं और आज के सफल किसान के बारे में आपको कुछ और बाते बताते हैं ये खेती के साथ साथ पशुपालन करते हैं जिसमें उनके पास गाय भैस्तों हैं ही इसके अलावा सुनियोजी तरीके से वो तमाम कारियों को आगे बढ़ाते हैं इसी वज़े से शुकर्पालन और कड़कनात को भी वो रख पा रहे हैं आई जानते इससे उन्हें कैसे लाब हो रहा है सभल किसान सुबे सिंग्यादव जी पशुपालन की बारीकी को समझ चुके हैं इसे लिए इनके बाड़े में लगभग पात सो पशु हैं जिसमें गाय, भैस, मुर्गी, सुकर इत्यादी शामिल है इन सबों में सुकर पालन का व्यवसाय सबसे बढ़िया माना जाता है सुकर पालन, जिसे सुवर पालन भी कहा जाता है ये एक महत्व पूर्ण और लाबदायक क्रिशी व्यवसाय है ये पशुपालन का एक प्रमुक हिस्सा है जो विशेश रोप से मास उत्पादन के लिए किया जाता है. सुकर पालन में सुवरों की प्रजनन, पालन पोशन और प्रबंधन के विभिन पहलूओं इन सब बातों का ध्यान रखना किसान या पशुपालक के लिए जरूरी होता है. सुकर पालन एक तेजी से बढ़ने वाला व्यवसाय है, जिसमें मुनाफ़ा जल्दी आता है. सुवरों की प्रजनन क्षमता और व्रिद्धी दर उच होती है, जिससे किसानों को कम समय में अधिक लाप्ट प्राप्थ होता है. सुकर पालन के लिए रख रखाव बहुत ही जरूरी होता है. सुवरों के लिए सुरक्षित और आराम दायक बाड़े का निर्मान करना, बाड़े में उचित बेंटिलेशन और सफाई की व्यवस्था होनी चाहिए. इन सब बादों के अलावा संतुलित आहार की व्यवस्था करना भी जरूरी माना जाता है. सुवरों के आहार में मक्का, सोयाबीन, गेहु और अन्य अनाज शामल किये जाते हैं, जो स्वास्थ के लिहास से काफी फायदिमन साबित होता है. आठ के गरिवा जाती है. और आठ में वो एक मैने पैंतीस दिन के अपने बच्चों को दूद पिलाने के बाद में छोड़ देती है. फिर हम उसे दूसरी उनिट में डाल देए, नरसरी से दूसरे उसमा जाते हैं. और उसके बाद मैं वहां से बच्चों को पाड़ कर, फि अभी ताका आपने सफल किसान में जाना कि कैसे हमारे आज के सफल किसान खेती के साथ साथ पशुपालन भी बहुत ही सुद्रन तरीके से कर रहे हैं आएप कारिक्रम को आगे बढ़ाते हैं और जानकारी देते हैं कि कैसे वो मुर्गी पालन से भी अच्छा लाब कमा रहे हैं मुर्गी पालन के व्यवसाय को कैसे नई उचायों तक ले जा रहे हैं देखते हैं इस रिपोर्ट में मुर्गी पालन जिससे पोल्ट्री फार्मिंग भी कहा जाता है इसे क्रिशी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है और ये दुनिया भर में मास और अंडे का प्रमक्सरोथ है ये व्यवसाय न केवल आर्थिक रूप से लापदायक है बलकी ये खाद्य सुरक्षा, पोशन और ग्रामीर विकास में भी महत्व पूर्ण योगदान देता है मुर्गी पालन में कड़कनात का बढ़ा महत्व है ये कई रोप में फाइदे मंद साबित होता है कड़कनात का मुख्य केंद्र मध्य प्रदेश की जाबुआ को माना जाता है लेकिन आज के समय में कड़कनात पालन अधिकांज क्षेत्रों में होने लगा है कड़कनात की महत्व को समझते हुए सफल किसान सुबे सिंग यादव भी कड़कनात पालन करने लगे कड़कनाथ पालं करने का विचार कहां से आया और इससे कितना लाब होता है इसके बारे में जानने के लिए रुख करते हैं सफल किसान का कि जंगल में डोल फिर के ही बगर बगर खर्चे के ही हमारे यां कॉम चल रहा क्यों उची का दाण पाना उची में काम चल जाएच कोई अलग से हमारा कोई खर्चा नहीं है तो यह भी हमारी सुदाम दरी में है इसके एक अंडा कम से कम भी 30-35 रुपया एक अंडा बिखता इ तीस मुर्गी हैं तीस मुर्गी इनके डेली का एवरेज के साब से ऐसी हो जाए नो सो अजार रुपय का एवरेज आजाए खर्चा हमारा इसमें कोई ज्यादा ऐसे कुछ नहीं है कि हमारे खर्चे है इसमें और कटकनात एक देशी वेराइटी है इसके मीट में भी बहुत वो करेंगे तो इसी से सम्मंदित सारी चीज मल्टिक्रेटिंग फार्मिंग हो जाएगा कडकनात मुर्गी जाबुआ क्षेत्री की आदिवासी संस्कृति और परंपरा का एक अभिन हिस्सा है इसका पालन और उप्योग स्थानिये रीती रिवाजों और त्योहारों में महत्वपूर्ण भूमी का निभाता है ये स्थानिये समुदायों के सामाजिक और संस्कृत कड़कनात मुर्गी का पालन पर्यावरन के लिए भी लापदायक माना जाता है ये स्थानिये वनस्पति और पशुधन के साथ सामण जस्सिस थापित कर सकती है जिससे जैव्विद्ता को बढ़ावा मिलता है कड़कनात मुर्गी पालन किसानों के लिए एक महत्वपूर् इसकी बढ़ती मांग और उच बाजार मूले के कारण किसान इससे अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं। इसके मास और अंडे की उच्छ कीमत के कारण ये अन्य पारम पर एक मुर्गियों की तुलना में अधिक लाबकारी होते हैं। इसे के साथ है सफल किसान में यहां वक्त एक छोड़ी से ब्रेक का। इसे तुल किसान में आ यच्छा में ये उेthers बत्रुल दला के साथ हैं। ляются फिसे अらले किसान僕 वक्त पस tut पया है ड्री और किसके आखकी ओंगभी. झा तर्ड़bothे, कईमाऊ़। इसे आमान्स अवय आच्जश 5-10mittel, क्वान्स कि ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है आप देख रहे हैं सफल किसान जिसमें आज हम बात कर रहे हैं सूबे जी की जो कि क्रिशी में पशुपालन को बहुत महत्वपून मानते हैं क्योंकि इसके कई तरह के लाब उन्हें खेती में देखने को मिल रहे हैं साथ ही उनकी आई भी बढ़ रही है आईए कारिक्रिम को आगे बढ़ाते हैं और अब आपको बताते हैं कि पशुपालन सभी लिहास से फायदे मंद है लेकिन सबसे वड़ी समस्या आधी है कि इसे सुचारू रूप से व्यवस्थित करने के लिए एक व्यक्ति को इसके लिए हमेशा तकपर रहना पड़ता है इन ही सब बातों को ध्यान में रखते हुए सफल किसान सुबे सिंग्यादव जी ने इसकी देखरेक के लिए एक लड़के को रखा है जो इसकी देखरेक करता है पशुओं की देखरेक एक समग्र और सतत प्रक्रिया है जिसमें उनकी सभी आवशकताओं का ध्यान रखा जाता है सही देखभाल से पशुओं का स्वास्थ, उत्पादन और कल्यान सुनश्चित किया जा सकता है इसके लिए किसानों, पशुपालकों और पशुप्रीमियों को शिक्षित और जागरूख होना अवशक है अच्छी देखभाल से न केवल पशों का जीवन सुखमे होता है बलकी ये किसानों और पशुपालकों के लिए भी आर्थिक लाब का स्रोत बनता है देख रेक की दिन चर्या के बारे में बता रही है अजीद वारे में जाकर है वंक पर घान होता ही जाकरन के छोगश के बिए उसокर भाद में जाकर चेलं सेंवहा इसरो मेरे में यह दूg लिए कंशोमित्स शावा में परतंस मेरे मेंडा चला है किर भी मेंभा बच्चांव परेग्श क apparatus और बैस दून आठ महीने में बच्चे जाकर हमारा जाकर कम समय जाकर 20 से 25 लोग होता है जाकर उसका जाकर दाम जाकर साड़े 8,000 रुपे 9,000 रुपे कर बैठता है और जो मादिन के नीचे बच्चे हैं मादिन भी आ जाती है तो उस टेम पर जाकर बच्चों कर रेट जाकर 2000 से 5000 तक लगता खाने पीने जिन खर्च्चा आ जाते हैं ताशा इस टाशा के क्लाइथ खाने पीने कर जाकर एक डिड़ लाग रुपे की आमंद नी वादक कर जाती है पशुपालन से अगर इस समस्या से निजात मिल जाती है तो पशुपालन के लिए बहुत ही फाइदेमंद साबित हो जाती है पशुओं के रहने का स्थान हमेशा साफ और स्वच्छ होना चाहिए पशुओं के बाड़े में उचित वेंटिलेशन होना चाहिए ताकि ताज की और ऑक्सिजिन की परियाप्त मात्रा बनी रहे इससे अमोनिया और अन्य हानिकार ग्यासों का संचय नहीं होता है पशुओं का स्वास्त का देखरे करना भी एक कठनाई होती है कि कब टीका करण करवाना है ताकि पशुओं में कोई या बेंस या बकरी जो भी रखते हैं तो उन में सबसे पहले समय समय पर विभिन परकार की बीमारियों के लिए टीका करण बहुत जरूरी है जैसे मूखुर का टीका है गल गोटू का है तो इनका समय समय पर जरूर टीका करण करवाएं आजकल जैसे पिछे लंपी इसकी तरह सुचना देना चाहता हूं कि समय समय पर जैसे अभी वर्षात की रितू से पहले मूखुर और गल गोटू के टीके लगेंगे वो पहले ही लगवा दें ऐसा ना हो को लेट कर दें कम से कम भी एक महिना पहले टीका लगा देना चाहिए ताकि 21 से दिन के बाद ही उसमें बोडी में मिनिटी आती है और उसे पहले ही अगर एंटी बोडी बन जाएंगी तो आपका पसू सुरक्सित रहेगा दूसरा पसू पालक पेट के किड़े की दुवाई भूल जाता है पसू को देने के लिए साल में दो बार पसू पालक अपने पसू के लिए पेट क पाचन किरिया है वो पूरी ज्यादा मजबूत रहे और अगर पाचन किरिया मजबूत रहेगी तो आपका दूद उतपादन भी बढ़ेगा तो इनको स्वास्ते के साथ साथ जब भी कोई ज्यादातर बिमारिया पसू पालक थनेला रोग या मैट्राइटिस कर्मी में ना या बार-बार गर्मी में आना तो ये मुखेते हैं वहाँ नजदीक के अपने पसूची किच्चस से दिखाएं और उसी हिजाब से पसूची किच्चस के उसका अपना ट्रीटमेंट करवाएं क्रिशी विश्व विध्यालय पशुपालन या खेती किसानी के क्षेतर में एक महत्व पूर भूमी का निभाते हैं यह वह हूं सफल किसान सुबे सिंग यादफ के छोटे से प्रयास से समाज में प्रेड़नस रोत साबित हो रहे हैं इनकी सही सूज बूज ने आज इनको सफल किसान बना दिया है इनकी सोच यही नहीं रुकती है बलकि यह भविश्य के लिए भी तैयार है खेती और पशुप कि तो यह था हमारा आज का सफल किसान आशा करते हैं आज की सफरता की कहानी को देखकर आप भी अपने जीवन में कुछ न कुछ जरूर सीख लेंगे और अपने लिए एक नई रहा तलाशनी का प्रयास करेंगे आशा करते हैं कि आज का कारिक्रम आपको जरूर पसंद आया होगा अगर आपके कोई सुझाव हैं या फिर आप चाहते हैं किसी किसान की कहानी हम सफल किसान में आपके लेकर आए तो आप हमें इमेल करें या फिर हमें पत्र भी लिख सकते हैं हमारा इमेल आईडी है सफलकिसान डीडेडरेट जीमेल डाट कॉम पत्र लिखने के लिए हमारा पता भी नोट कर ले हमारा पता है सफलकिसान कमरा नंबर 77 CPC दूरदर्शन खेलगाव नई दिल्ली एक एक शुनी शुनी च के साथ फिर होंगे हाजिर तब तक आप बने रहें दूरदर्शन किसान के साथ नमस्कार हर दिन हर बल